सलाम अलेकूम दोस्तों, तो आज हम मनाने वाले हैं बहुत ही मज़ीदार और जबरदस्त बनने वाला क्रीमी फ्रूट सैलाट रेपी, जो बहुत ही ज्यदा आसन तरीके से बनाना वतांगी प्रेंट्स में आपको और इतना ज्यादा टेस्टी बनता है और बहुत ही जल्दे और छटपर तरीके से ये बनकर रेडी हो जाता है तो वीडियो को भी ना स्किप के पूरा देखे अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो फ्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और फ्लीज मेरे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिए तो चलिए बनाना शुरू करते हैं बहुत ही मज़दार सी और आसान सी रेसिपी है बिस्मिल्लाही रह्मानी रहीम तो सबसे पहले देखे फ्रेंट्स मैंने यहाँ पर एक बोल ले लिया है जिसमें मैं दालूँगी यहाँ पर क्रीम दालूँगी तो देखे फ्रेंट्स मैंने यहाँ पर 250 ml का पूरा एक पैकेट क्रीम का लिया है तो यह पूरा क्रीम मैं इसमें दालूँगी तो एक कप देखे मैंने गाड़ा वाला अच्छे से दहीं इसमें दाल लिया है अब यहाँ पर मैंने 200 ग्राम मिल्कमेड ले लिया है तो यह मैंने 200 ग्राम का डिपा लिया है तो यह सारा मैंने इसमें दाल लिया है तो देखे friends, यहांपर हमारा क्रीम बहुत अच्छ से मिक्स होना चाहिए, तो देखे, मैंने इसको यहांपर बहुत अच्छ से मिक्स करगर एड़ी कर लिया है, तो आप क्या करेंगे हम, यहांपर हमारा क्रीम रेड़ी है, तो इसको मैं साइड में रख ajudar लूँगी, तो प्रूट के लिए हैं हरे और कले वाले अमबूद भी युका है और यहाँ पर मैंने एक बड़ा संत्रा लेकर इसके भी मैंने क्षोटे तुखड कर लिया है तो इस बरतन में मैं ये सारे fruits को डाल लूँगी friends तो देखे friends आप यहाँ पर अपने हिसाब से fruits ले सकते हैं आपको कोई भी fruits पसंद हो जो भी fruits आपको पसंद है आप ले सकते हैं यहाँ पर तो देखे मेरे पास ये fruits थे मैंने ये fruits इसमें डाल लिये है तो friends अगर आपको मेरी recipe पसंद आ रही है न तो please मेरे channel को ज़रूर से subscribe कर लीजिए तो देखी ये fruits मैंने इसमें डाली है अभी मैंने और fruits लिया है यहाँ पर यहाँ पर देखे friends मैंने 2 apple लेकर छोटे तुकड़ों मैं भी इसको cut कर लिया है यहाँ पर मैंने थोड़े से strawberries ले लिया है जिसको भी मैंने cut कर लिया है और यहाँ पर मैंने थोड़े से अनार के दाने ले लिया है तो यह सारे भी fruits हम इसमें डाल लेंगे तो देखे friends जैसे कि मैं आपको बता रही थी आप अपने पसंद से कोई भी fruits इसमें डाल सकते हैं तो देखे अनार भी इसमें डाल लेंगे अब देखे friends यहाँ पर मैंने ले लिया है मौस में मैंने आपर 5-6 केले लेकर देखे इसको इस तरह से अच्छे से कट कर लिया है तो यह भी हम इसमें डाल लेंगे तो देखे सारे fruits मैंने अच्छे से इसमें डाल लिया है अब हम क्या करेंगे जो cream हमने बना कर ready कर लिया है ना वो सारा cream हम mixture इसमें डाल लेंगे तो देखे friends जैसे कि मैंने दूसरे बरतन में सारे fruits डाल कर cream डाल रही हूँ उपर से तो आप चाहे तो जिसमें आपने cream को mixture mix किया है ना उसी में आप सारे fruits डाल सकते हैं लेकिन यहाँ पर मेरा यह ball छोटा था इसमें सारे fruits नहीं आ रहे थे तो मैंने इसलिए इसमें दूसरे बरतन में इसको डाल लिया है तो देखे सारा हम cream अच्छे से इसमें डाल लेंगे पुरा तो सारा cream मैंने पुरा अच्छे से इसमें डाल लिया है अब हम इसको अच्छे से mix कर लेंगे तो देखे friends अच्छे से इसको mix कर लेने के बाद मैं इसको रख लूँगी फ्रीज में तकरीबन दो घंटे के लिए ये बहुत अच्छा थंडा हो जाएगा तब ही ये बहुत ज़्यादा मज़े का लगेगा तो देखे फ्रेंड्स ये आप रमजान में इसको जरूर से बनाईए आप इसको दोपेर के टाइम पर बनाकर फ्रीज में रख लीजिया और इफ्तार के टाइम पर आप इसको खा सकते हैं इतना ज्यादा मज़े का लगता है फ्रेंड्स क्रीमी और मैं आपको क्या बता हूँ इतना ज्यादा मज़े का बना थाना ये तो देखे अच्छे से मैंने इसको पुरा mix कर लिया तो मैं इसको रख रही हूँ फ्रीज में तकरीबन दो घंटे के लिए जब ये अच्छे से थंडा हो जाए गया ना तब मैं आपको बताऊंगी तो देखे फ्रेंस यहाँ पर मैंने दो घंटे के लिए इसको फ्रीज में रख लिया था और ये बहुत अच्छे से थंडा हो गया है और बहुत ज़्यादा मरसे का बन करेडी है तो इसको मैं सर्फ कर लूँगी दूसरे बरतन में आप चाहे तो इसी में भी आप इसको रख सकते हैं तो देखे मैंने यहाँ पर इसको दूसरे बरतन में सर्फ कर रही हूँ तो ये इतना ज्यादा टेस्टी बनता है ऐफ इफतार में तो जरूर से एक बर जरूर से बनाईए इसको और मझे आप जब भी बनाते हैं न मुझे कमे इंस करकर जरूर से बताईए आपकी ये रेसिपी कैसी बने तो देखाए आपने कितना जल्दी और बहुत ही आसन तरीके से जट पर से हमने इसको बना कर रेडी कर लिया है सिर्फ फ्रीम, दहीं और मिलाना है और सारे फ्रूर्स दालना है और इसको फ्रिज में रख देना है थंडा होने के लिए जब ये थंडा हो जाएगा ना तब आप इसको सर्फ कर लिजे तो फ्रेंट्स आप इसके उपर से आईस क्रीम भी दाल सकते हैं कटे हुए ड्राइफ फूर्स दाल सकते हैं अपने पसंद के हिसाब से तो मैं इसके उपर देखे थोड़े से यहां पर काले वाले अंगुर दा रहे हूं थोड़े से स्ट्रॉबरिस दाल रहे हूं और थोड़े से अनार के दाने दाल रहे हूं आप इसको जब सर्फ करेंगे ना तो आप इसके उपर से आईस क्रीम भी दाल कर खाएए फ्रेंट्स बहुत ही ज़्यादा मज़े का लगीगा और बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार और टेस्टी हमारा यहाँ पर क्रीमी फूर्ट सलाट बनकर रेडी है तो आप भी ज़रूर से ट्राइ कीजिए फ्रेंट्स और मुझे बताएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए Ekkili djáum með yað rækjiega, Allah Hafiz!